बादल देबनाथ जी मेरे साथ है। बादल जी, एक बात बताइए मुझे। देखिए, अब मैं आपसे क्या पूछूं, सच्चाई यह है कि अब आपको सिर्फ बधाई देने का वक्त है, लेकिन देश की अगर बात की जाए, बादल देबनाथ जी, अभी एक तरफ मीटिंग चल रही है प्रधानमंत्री की पैंडेमिक को लेकर, बंगाल में बम फूट रहा है कोरोना का। मैं आपसे यह समझना चाहता हूं, जो दीदी पिछली कई बैठकों में से एक भी बैठक में प्रधानमंत्री के साथ शामिल नहीं हुई है, मुख्यमंत्रियों की जो बैठक है, क्या अब उनकी तरफ से एक अलग रुख रहेगा, एक जॉइंट ऑपरेशन रहेगा सेंटर के साथ मिलकर कोरोना से निपटने का? क्योंकि अब सारा जो है आ, सारी चीजें एकदम क्लियर हो चुकी हैं, चुनाव खत्म हो चुका है, रिजल्ट खत्म हो चुका है, सबको पता है। क्या अब वो जॉइंट जॉइंट जिसको कहा जाता है, एकदम जुगलबंदी करते हुए अटैक होगा कोरोना पर?
मैं tv nine के माध्यम से डायरेक्ट कह रहा हूं, पूरे देश को कह रहा हूं, Mamata Banerjee खुद प्रधानमंत्री मोदी जी को सम्मान करते हैं। पहले दो चार मीटिंग मोदी जी का मीटिंग में अटेंड किया था, उसके बाद जब चुनाव आ रहे थे थोड़ा पॉलिटिक्स तो होता है, तो मैं और कुछ नहीं कहता कहूंगा।
नहीं दादा, मैं आपसे बात कर रहा हूं, ये जब सेकंड वेव शुरू हुई है उसके बाद जितनी भी प्रधानमंत्री जी की मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक हुई है, इंक्लूडिंग जो अभी आ, तीन चार दिन पहले हुई है, उसमें ममता दीदी नहीं थी।
आप, आप सुनना नहीं चाहते निशांत जी, यही प्रॉब्लम है, आप सुनना नहीं चाहते, आप सवाल करते सुनना नहीं चाहते। दस सेकंड तो टाइम देना चाहिए आपको, दस सेकंड।
प्लीज बोलिए। ठीक है
तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, कोविड का जो समय है, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट सब एक साथ ही काम कर रहे हैं, एक साथ ही काम होगा। एक साथ काम नहीं होगा तो कोविड को कौन हराएगा? अकेला आप, आप हम अकेला हरा नहीं सकते, सिर्फ मास्क से सैनिटाइज से नहीं होगा, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का हेल्प बंगाल के पास, बंगाल को जरूरत है। और बंगाल के जो डॉक्टर है ना,
ठीक है, तो मैं यहां पर अपनी टीम को दो ब्रेकिंग देना चाहूंगा जो टीएमसी के, यहां पर आपको मैं टीएमसी का नेता कह के संबोधित कर सकता हूं, बादल देबनाथ जी, मैं कह के आपको संबोधित कर सकता हूं।
बिल्कुल
टीएमसी के जो नेता हैं उन्होंने tv nine Bharatvarsh को दो बातें कही हैं।
बिल्कुल
पहली बात, नंबर वन, कि हम कोई भी बदले की भावना से काम नहीं करेंगे बीजेपी के किसी भी नेता या किसी के ऊपर भी।
बिल्कुल
हम सरकार बनाने के बाद बदले की भावना से किसी के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, नंबर वन।
बिल्कुल
नंबर टू, कोरोना के लिए अब मिलकर ममता दीदी केंद्र सरकार के साथ मिलकर कोरोना की लड़ाई लड़ेंगी। ये Mamata Banerjee, ये दो बड़ी खबर मैं चाहूंगा मेरी टीम तैयार करे। पहली बड़ी खबर कि बंगाल में सरकार बनने के बाद कोई बदले की भावना से बीजेपी के किसी भी नेता पर कोई कार्रवाई नहीं होगी, पहली चीज।
बिल्कुल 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 कोई हुआ, कोई नहीं हुआ, कुछ नहीं होगा।
दूसरी चीज जो सबसे बड़ी बात है, दूसरी
मैं दावे के साथ
एब्सोल्युटली दादा, और दूसरी बात मैं चाहूंगा ये ब्रेकिंग जरा फ्लैश करें। दूसरी बात, वो दूसरी बात यह है कि बंगाल में अब कोरोना के खिलाफ जो लड़ाई है उसमें Mamata Banerjee प्रधानमंत्री मोदी के साथ मिलकर जॉइंट ऑपरेशन करेंगी। यह इस वक्त की दो बड़ी खबर बादल देबनाथ जी जो टीएमसी के नेता उन्होंने दी। जी Badal ji, please go ahead.
Nishant ji और भी सुन लीजिए, भाजपा के तरफ से भी आग्रह दिखाना चाहिए।
सेंट्रल गवर्नमेंट के सी बी आई ई डी को लगा के जो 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 कर रहा है, जो डर का माहौल पूरे देश को लगा दिया। Amit Shah को भी थोड़ा प्यार से काम लेना पड़ेगा, Amit Shah को प्यार से काम लेना पड़ेगा।
ठीक है,
प्रधानमंत्री को हम सब सम्मान करते, प्रधानमंत्री जो भी कहते प्यार से कहते, वो झूठ कहते सच कहते, जो भी कहते प्यार से। Amit Shah जी नहीं कहते। Amit Shah जी को पूरे बंगाल के लोगों के ऊपर ऊपर प्यार से।
मैं आपको रोकूंगा, ममता दीदी के घर के शॉट्स आ रहे हैं वहां पर, लेकिन ये देखिए, ये एक चिंता का विषय है। बादल देबनाथ जी, ये जरा देखें, लोगों का भीड़ इकट्ठी हो रही है वहां पर, ये सब सुपर स्प्रेडर हो सकता है, ये जश्न सुपर स्प्रेडर हो सकता है, ये ये चिंता का विषय है। बादल देबनाथ जी, जश्न बहुत जरूरी है, कोई बात नहीं, लेकिन अपने आज सोशल डिस्टेंसिंग करके, अपने अपने घर करके, ये ये कोलकाता से जो तस्वीरें आ रही है बादल देबनाथ जी, ये चिंता बढ़ा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, आज जश्न जश्न का दिन है, थोड़ा ये लोग तो आग्रह करके सब एक साथ हो गया हो गया, क्योंकि बहुत बदनाम, बहुत अत्याचार भाजपा के तरफ से बहुत कुछ हुआ है। आज उन लोगों को छोड़ दीजिए, ये सब ठीक हो जाएगा, कोई बात नहीं।
अरे दादा, इनको आज अगर आपने छोड़ दिया तो कल कल आप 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 ही फोनोगे फोन करके, ऑक्सीजन नहीं है, ये नहीं है, वो है, कोरोना का सुपर स्प्रेडर बन सकता है ये।
आज आज एक
आपने देखा है ना क्या क्या हो रहा है। ये चैनल में बोला गया था कि फर्स्ट मई को, सेकंड मई को, फर्स्ट वीक ऑफ मई में बंगाल में बम फूटेगा कोरोना का।
ग्राउंड लेवल पे ग्राउंड
इस चैनल में हमने बोला था जब आप क्या फोर्थ या फिफ्थ फेज की वोटिंग चल रही थी, और तब बकायदा ये हो रहा है। ये चिंता का विषय जो तस्वीरें आ रही है। फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV nine Bharatvarsh पर।